नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं भाई आप सभी? खेल दिवस में आप सभी का स्वागत है। यानी कि खेल दिवस है आज, आप सभी को पता है नेशनल स्पोर्ट्स डे क्यों मनाया जाता है, किस लिए मनाया जाता है, ये भी आप सभी को पता होगा। तो 29 अगस्त 1905 को मेजर ध्यानचंद जी का जन्म हुआ था भारत में ही, और भारत में इन्हें हॉकी का जादूगर कहा जाता है, पूरे वर्ल्ड वाइड में ही कहा जाता है। 1928 हो, 1932 हो और 1936 के तीनों ओलंपिक्स में लगातार गोल्ड मेडल दिलाने में भी इनका पूरा योगदान था। उसके अलावा मेजर ध्यानचंद जी के नाम पे एक नया अवार्ड 2021 में जिसका नाम चेंज कर दिया है, जैसे पहले जिसे राजीव गांधी खेल रत्न कहा जाता था, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई थी और उसमें सबसे ज़्यादा प्राइज मनी भी दिया जाता है। खेलों में खिलाड़ियों के लिए सर्वोच्चतम अगर कोई अवार्ड है तो वो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड था, जिसका नाम 2021 में बदल के हमारे हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद जी के ऊपर रख दिया गया। तो मेजर ध्यानचंद जी का अपने आप में ही एक बहुत बड़ा रोल है खेलों में, खाली हॉकी में ही नहीं, पूरे वर्ल्ड वाइड अगर आप देखोगे तो खेलों में एक ऐसा भी बहुत कहावतें और बहुत कहानियां मशहूर है, बहुत सारी बातें इनके बारे में मशहूर है कि जब ये इनका नाम जो है चेंज इसलिए हुआ, मेजर ध्यानचंद इन्हें इसलिए बोला जाने लगा क्योंकि ये रात में चांद के रोशनी में प्रैक्टिस किया करते थे, रात को चांद की रोशनी में ये प्रैक्टिस किया करते थे हॉकी की, इसलिए इन्हें ध्यानचंद नाम दिया गया। अब इस बात में कितनी सच्चाई है इसे तो किसी दिन फैक्ट वाली क्लासेस में देखेंगे। उसके अलावा अगर देखा जाए तो मेजर ध्यानचंद जी को हम खेलों में बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं। स्पेशली अगर देखा जाए तो आप हॉकी में देखेंगे तो ऐसा कहीं होगा ही नहीं जहां पर मेजर ध्यानचंद जी की फ़ोटो लगी ना हो। कहीं पे भी आप चले जाना, जैसे कि मैं पिछले कुछ दिनों हमारे हिमाचल साइड घूम रहा था तो वहाँ पर भी हमें ये फ़ोटो देखने को मिली थी, और शिमला में भी मैंने ये फ़ोटो देखी थी, और इसी तरीके से उनकी मूर्ति भी बनी हुई थी पूरा। तो काफ़ी चीज़ें हैं इंस्पायर करती हैं जो चीज़ों को कि किस तरीके से बहुत बार ऐसा भी हुआ है कि कई घटनाएं ऐसी देखी गई हैं, या इस बात में कितनी सच्चाई है ये हम नहीं जानते, लेकिन ये अपने आप में एक प्राउड वाली बात है कि मेजर ध्यानचंद जी की हॉकी स्टिक जो है वो ले ली गई, उसे तोड़ के चेक किया गया कि इसमें कहीं मैग्नेट तो नहीं है, कहीं चुम्बक तो नहीं है जो इनसे बॉल जो है चिपक जाती है हॉकी से। तो अपने आप में एक इंस्पिरेशनल स्टोरी है कि यार मतलब ऐसी आपसे कोई ऐसा कहे, जैसे कि डायरेक्टली ये कॉम्प्लीमेंट ही है कि यार हॉकी तोड़ के देखी जा रही है, इतनी ज़्यादा रिफाइन स्किल है इनके पास में कि हॉकी तोड़ के देखी जा रही है कि कहीं इनकी हॉकी में चुंबक तो नहीं लगा है कि जो बॉल इनसे चिपक जाती है। तो काफ़ी इंस्पायर करती हैं ये सारी चीज़ें। तो हमें बहुत कुछ सीखना चाहिए कि अपनी स्किल्स को इतना शार्प करो, अपनी स्किल्स को इतना ज़्यादा ऊपर लेके जाओ कि लोग बोलें कि भाई पहले तो चेक करो ये असली है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। तो उसी तरीके से एक कॉम्प्लीमेंट मैं अपने ऊपर भी लेना चाहता हूँ इसी का कि पिछले कुछ दिनों हमारे साढ़े तीन सौ क्रॉस हुए लाइव में, जो कि TGT PGT चैनल पे किसी के भी नहीं हुए। तो एक कमेंट आ रखा था, सर आप व्यू बोट लगवाते हैं, कौन सी कंपनी का व्यू बोट लगवाते हैं? व्यू बोट होता है जिससे व्यूज़ बढ़ जाते हैं, वो कोई आप पैसे दे के व्यूज़ बढ़वा लेते हैं। मैंने कहा ये तो हमारे फिजिकल एजुकेशन का प्यार है यार, क्या व्यू बोट की ज़रूरत है, आप क्वालिटी दोगे तो व्यू बोट की ज़रूरत क्यों है। तो सेशन को लाइक कर दो। Happy sports day once again. आज एक प्रण लो कि अपना खेल तो है ही, जिसके पास अपना खेल नहीं है तो एक खेल चुनेगा, उसे सीखेगा, एक साल दो साल तीन साल में वो महारथी हो जाएगा उसमें। इतना भी नहीं कि ओलंपिक में चले जाए, लेकिन हाँ इतना कि कोई उससे पूछे तो वो चार बातें बता सके, चार चीज़ें सिखा सके किसी को। दूसरा, अगर आपके पास कोई खेल है तो दूसरा एक खेल चुनो जिसमें आपको एक्सपर्टाइज होना है, तो आप कोशिश करो कि दो खेल लेके चलें साथ में। तो यही मैं चाहता हूँ आपसे, स्पोर्ट्स डे में आप ये प्रण लें कि आपको कोई भी खेल, कोई भी हो सकता है, वो आसानी से सीखा जाने वाला या कोई मुश्किल से। तो आप लोग सभी प्रण लें, एक बार दोबारा से हैप्पी स्पोर्ट्स डे लिखें सभी के सभी, और खेल दिवस की सभी को शुभकामनाएं। आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। लेक्चर हो गया लंबा। <clears throat> उन्होंने ओलंपिक में गोल पोस्ट, हाँ ये वाली, ये वाली स्टोरी मैंने भी सुनी है कि मेजर ध्यानचंद जी जो थे उन्होंने ना गोल पोस्ट छोटा बता दिया था कि ये गोल पोस्ट ना छोटा है, बिना चेक किए, बिना चेक किए। तो उस पर सवाल उठने लगे इस बात पे कि भैया ये कैसे बता रहे हैं, इन्होंने तो मेजर भी नहीं किया, कोई टेप भी नहीं है, गोल पोस्ट छोटा कैसे है। और उसके बाद में जब उसे चेक किया गया कमेटी के द्वारा तो सच में गोल पोस्ट छोटा था ओरिजिनल साइज से। तो ये अपने आप में इंस्पायर करती है कि हमारे ना भारत में ऐसे ऐसे महारथी हैं आज के टाइम पे जो बिल्कुल हैप्पी स्पोर्ट्स डे। <clears throat> तो if you want to focus, और या फिर आप अगर रिजल्ट पे फोकस करेंगे, आप सोच रहे हैं कि भाई मैं ना बस नेट क्वालिफाई कर लेता हूँ, कैसे करूँगा, किस तरीके से, तो आप चीज़ों पे फोकस नहीं कर रहे, आप अपने अंदर ना बदलाव नहीं ला रहे हैं। आपको अपने अंदर बदलाव लाना पड़ेगा। सबसे पहली चीज़ तो आप टारगेट पे, आप टारगेट को माइंड में रखो, लेकिन उस टारगेट को अचीव करने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ रही है उस पर ध्यान दो। आप यूं क्यों नहीं सोचते कि मैं सिलेबस को दो बार रिवाइज कर दूंगा और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितने भी हैं दस साल के वो देख लूंगा, तो जब आप इस काम पे फोकस करेंगे तो रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा? अगर आप चेंज पे फोकस करेंगे तो रिजल्ट डेफिनेटली आएगा। जैक डिक्सन ने बात कही थी और ये बात कहने की कितनी सच्चाई है इसमें, हंड्रेड परसेंट सच्चाई है भाई। आप अपने काम पे फोकस करो, डेफिनेटली आपको अचीवमेंट मिलेंगी। पहला ही क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, which year field hockey was added in Asian Games? In which year field hockey added in Asian Games? Session को शेयर करने में हमारी हेल्प करें, मदद करें। तो जिसने भी राइट आंसर, <coughs> मैं दूसरा पेन भी ले लेता हूँ यार, तो जिसने भी right answer option number D दिया उन्नीस सौ अट्ठावन बिल्कुल करेक्ट है, नाइनटीन फिफ्टी एट। ओलंपिक्स की अगर हम बात करें तो उन्नीस सौ आठ में मेंस का, और ये आठ को इधर से कर देना इधर, तो उन्नीस सौ आठ उन्नीस सौ अस्सी, ठीक है। तो ये दोनों <laughs> देख लो एक बार, यहाँ उन्नीस सौ आठ है, इस आठ को इधर कर दोगे तो ये उन्नीस सौ अस्सी बन जाएगा। क्लियर भाई? तो ये च-, तीनों डेट याद रखनी है। उन्नीस सौ अट्ठावन एशियन गेम्स में, आजकल एशियन गेम्स ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, that is condyloid joints को और क्या बोला जाता है? ये क्वेश्चन आता है कई बार एग्जाम्स में। कॉन्डिलॉइड जॉइंट को और क्या बोला जाता है? उसके अलावा जो लोग हमारा बैच परचेज करना चाहते हैं, किसी भी तरीके से तैयारी करना चाहते हैं, तो अभी डबल वैलिडिटी आ रखी है, वाई पाँच सौ नब्बे कोड लगा के, ये कोड देख लेना, इसका ध्यान रखना भाई। अपना कोई भी कोड लगा देते हो फिर उसके बाद में बोलते हैं सर उतना डिस्काउंट नहीं मिला जितना आपने बोला था, और हमें सर क्लास नहीं दिख रही है, ये सारी चीज़ें। तो ये सारी समस्याएँ इस कोड से सुलझ जाएंगी। वाई पाँच सौ नब्बे कोड लगा लेना। और डबल वैलिडिटी दोनों जगह आ रखी है, यूजीसी मेगा पैक में भी आ रखी है और महापैक में भी आ रखी है, दोनों अलग हैं भैया। जिन्होंने महापैक ले रखा है वो TGT PGT की सारी क्लासेस देख सकते हैं, यूजीसी नहीं देख सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही जिसने यूजीसी का पैक ले रखा है वो महापैक की क्लासेस नहीं देख सकते, दोनों अलग होते हैं यार, ठीक है। तो अभी डबल वैलिडिटी आ रखी है, जिसको लेना हो वो ले सकता है। तो जिसने भी एलिस्पॉइड जॉइंट दिया है भैया, एलिस्पॉइड जॉइंट वो बिल्कुल करेक्ट है भैया। अब यहाँ पर देखो, आपको टाइप्स ऑफ जॉइंट बता देता हूँ। वैसे तो हमारे शरीर में तीन प्रकार के जॉइंट देखने को मिलते हैं। एक वो जो बिल्कुल भी नहीं घूमते हैं, जिन्हें हम फिक्स जॉइंट या फिर इमूवेबल जॉइंट या अचल संधि बोलते हैं, जो मूव ही नहीं करते हैं, फिक्स जॉइंट या फिर इमूवेबल जॉइंट। और ये फाइबर से बने होते हैं, इसलिए फाइब्रस टिश्यू से बने होते हैं, इसलिए फाइब्रस जॉइंट बोलते हैं। तो तीनों नाम एक ही हैं, इमूवेबल जॉइंट, फिक्स जॉइंट और फाइब्रस जॉइंट। और इसी जॉइंट को अगर हम बोलें तो इसी जॉइंट को क्या बोलते हैं, ये सही से नहीं घूमते हैं इसीलिए साइनर्थ्रोसिस बोलते हैं।
साइनर्थ्रोसिस जॉइंट किसको बोलते हैं? साइनर्थ्रोसिस, इमूवेबल, फिक्स जॉइंट और फाइब्रस जॉइंट, चारों नाम याद रखने, रखने हैं आपको। क्या क्या भैया? साइनर्थ्रोसिस, इमूवेबल, उसके साथ साथ में फिक्स जॉइंट और फाइब्रस जॉइंट, तो लिख लो इनको। इसके एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेंगे क्रेनियम यानी कि खोपड़ी में देखने को मिलेंगे यहाँ पर, उसके बाद में आपको पेल्विक में देखने को मिलेंगे, वर्टिब्रे में भी देखने को मिलेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, चल अचल। नेक्स्ट वन इज, अगला जॉइंट होता है वो होता है स्लाइटली मूवेबल जॉइंट, जो हल्का हल्का घूम सकता है, और इसको कार्टिलेजिनियस जॉइंट भी बोलते हैं और इसको एम्पियरथ्रोसिस जॉइंट बोलते हैं। तो ये तीन नाम याद रखने हैं क्योंकि कार्टिलेज से बने होते हैं, इसलिए कार्टिलेजिनियस जॉइंट, एम्पियरथ्रोसिस और स्लाइटली मूवेबल जॉइंट। अब ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? हमारी वर्टिब्रे में, यहाँ पे स्पाइन जो आपकी है सर, ये तो पूरी मुड़ जाती है, हम तो इतना ज़्यादा बैंड हो सकते हैं, ऐसा कैसे हो सकता है सर? हम इतना बैंड इसलिए हो सकते हैं क्योंकि 26 वर्टिब्रे हैं, 26 वर्टिब्रे में एक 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 अगर इतना मुड़ेगी तो 26 मिलके इतना मुड़ जाती हैं, इसीलिए हम इतना याद रखते हैं। नेक्स्ट वन इज, अगला है freely movable joint. Freely movable joint ये कहीं पे भी घूम सकते हैं और ये साइनोवियल फ्लूइड इनके अंदर भरा रहता है, इसलिए इसको फ्रीली मूवेबल जॉइंट बोलते हैं। और इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है डायर्थ्रोसिस, डायर्थ्रोसिस। तो इस बात का ध्यान रखना, तीनों के तीनों जॉइंट आपको पता होना चाहिए। फिर फ्रीली मूवेबल के आपके अलग-अलग पांच जॉइंट देखने को, छह जॉइंट अलग-अलग देखने को मिलेंगे, जो कि फ्रीली मूवेबल जॉइंट, जिन्हें हम साइनोवियल जॉइंट बोलते हैं, तो उनके छह प्रकार। पहला है ball and socket joint, ball and socket joint जो कि आपको आपके कंधे और आपके हिप में देखने को मिलेगा। बॉल एंड सॉकेट सेशन को शेयर कर दो यार और लाइक वाइक कर दो, तुमसे कहना पड़ता है। और 8 बजे मिलना आज, जिसको हेल्थ एजुकेशन पढ़नी है 8 पी एम मिलना, यूजीसी नेट लेवल की जिसको पढ़नी है तो 8 पी एम पे हमें मिलना, कहाँ पर? यूजीसी नेट अड्डा 24/7, ठीक है, 8 बजे। और जो पेड क्लास वाले हैं वो 6 बजे मिलेंगे भैया। और यूजीसी पे भी पेड क्लास स्टार्ट हो चुकी हैं जो कि तीन, 2 से 3 बजे तक होती हैं। आज स्पोर्ट्स ट्रेनिंग की पहली क्लास थी।
नेक्स्ट आपका हिंज जॉइंट। हिंज जॉइंट की अगर हम बात करें तो हिंज जॉइंट मतलब कब्जा संधि, जैसे कि हमारे एल्बो में और हमारे नी में हिंज जॉइंट देखने को मिलते हैं। उसके बाद में आपका सैडल जॉइंट। सैडल जॉइंट की बात करें तो सैडल हमारे अंगूठे में हमें देखने को मिलता है सैडल जॉइंट, ठीक है। इसी को कॉनकैक्स, कॉन्वेक्स और कॉनकेव जॉइंट बोलते हैं, कॉन्वेक्स और कॉनकेव जॉइंट। उसके बाद में आपका ग्लाइडिंग जॉइंट। ग्लाइडिंग जॉइंट हमें कार्पल्स के अंदर विद इन द कार्पल्स देखने को मिलता है। फिर हमारे आता है भैया, वो आता है पिवट जॉइंट। पिवट जॉइंट जो हल्का सा पिवटिंग करते हैं ना जैसे बास्केटबॉल में, उसी तरीके से जैसे नेक में देखने को मिलेगा, गर्दन में, और आपको यहाँ पर रिस्ट में कार्पल जो ये आपका सुपिनेशन प्रोनेशन करते हैं तब। उसके बाद में एलिस्पॉइड जॉइंट, इसी को हम क्या बोलते हैं, कॉन्डिलॉइड जॉइंट बोलते हैं। और ये आपको कहाँ मिलेगा, यहाँ से रेडियस आ रहा है, यहाँ से अल्ना आ रही है। आप लोग कंफ्यूज हो जाते होंगे ग्लाइडिंग जॉइंट और ये कॉन्डिलॉइड जॉइंट दो, दोनों के दोनों तो कलाई में रहते कैसे? ये विद इन द कार्पल्स है। ये जो आठ कार्पल्स हैं, इन ये आपस में आठ कार्पल्स जो ये देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये आपस में जो घिस रहे हैं एक दूसरे पे, ग्लाइड कर रहे हैं, इसीलिए इसको प्लेन जॉइंट भी बोलते हैं या प्लेनर जॉइंट भी बोलते हैं। लेकिन यहां से रेडियस और अल्ना आ रही है, रेडियस और अल्ना ये जो मिल रही है जाके उस पॉइंट पे, वो पॉइंट कहलाएगा आपका एलिस्पॉइड जॉइंट या फिर कॉन्डिलॉइड जॉइंट। क्या क्लियर है ये छह के छह जॉइंट्स? क्या ये छह के छह जॉइंट्स क्लियर हैं? आज स्पेशल क्लास है भाई। अगला क्वेश्चन है, इफेक्ट एंड रिकवरी प्रिंसिपल किससे संबंधित है? नेक पिवट में हिंज स्पेसिफाई करके बताया मैंने सारी चीजें आपको। अभी भी अगर समझ में नहीं आया तो वीडियो को पीछे से दोबारा से देखना भाई। क्लिनिक ऑल क्लियर। ए दे रहे हैं इंटरवल ट्रेनिंग मेथड। देखिए रिकवरी और ये पूरा का पूरा प्रिंसिपल। अब देखो तीन चार चीजें आपको बता देता हूं जो हमेशा एग्जाम में आती हैं। इंटरवल, इन मतलब कि बीच में गैप डायरेक्टली, तो दोनों इसमें इंटरवल में अगर हम बात करें तो इन, इन से इन याद रखना और इन से इनकम्प्लीट याद रखना। कितना रेस्ट मिलेगा? इनकम्प्लीट रेस्ट, इनकम्प्लीट रेस्ट मिलेगा। बात क्लियर है भाई? इनसे इनकम्प्लीट। और इंटरवल ट्रेनिंग की जो बात करें, अगर इजाद किसने किया था तो ये भी बताएंगे आपको आगे अगले उसमें स्लाइड में।
चलो पहली चीज तो याद रखो, कंटिन्यूअस ट्रेनिंग किसने इजाद करी? तो continuous training doctor Ernst van Aken ने इजाद करी। डॉक्टर अर्नस्ट वैन एकेन ने इजाद करी। <coughs> याद कैसे रखेंगे भाई? देखो कंटिन्यू करते करते जब आप कंटिन्यू करेंगे, जैसे कि सपोज करो आपको माउंट एवरेस्ट पे जाना है, कहाँ पर भैया? माउंट पे, माउंट एवरेस्ट पे जाना है। अब माउंट एवरेस्ट के लिए तो आपको कंटिन्यू जाना पड़ेगा ना यार, एक दिन में होगा क्या काम? आपको कंटिन्यू करना पड़ेगा, माउंट एवरेस्ट कंटिन्यू चढ़ना पड़ेगा। तो एवरेस्ट से याद रखना है आपको अर्नेस्ट, एक जैसा है pronunciation, Everest Ernest, Everest Ernest. तो एवरेस्ट याद रखना इससे कि हाँ सर ने बताया था एवरेस्ट पे चढ़ने के लिए कंटिन्यूअस ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। कंटिन्यूअस ट्रेनिंग में क्या रहता है भैया? वॉल्यूम कम रहता है, वो सॉरी वॉल्यूम ज़्यादा रहता है, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज क्या रहती है भैया? इंटेंसिटी, इंटेंसिटी कम रहती है। Intensity will be low and volume will be high. किसमें? कंटिन्यूअस ट्रेनिंग में। होता किसके लिए है ये? आपके एंड्योरेंस के लिए। अड्डा 24/7 जिंदाबाद सर, बिल्कुल। <laughs> अगला है आपका that is interval training. Interval से क्या याद रखना है? इंटरवल, इंटरवल से याद रखना है इंटरनेट। और इंटरनेट से कैसे याद रखें? इंटरनेट में क्या देखते हैं हम? फनी वीडियो देखते हैं। क्या देखते हैं भैया? फनी वीडियोस देखते हैं। और फनी वीडियो देख के आती है हमें हंसी। क्या आती है? हंसी। और हंसी से याद रखना हैंस रेंडियल, हैंस रेंडियल और वाल्डमर ग्रेस्चलर, ये दोनों थे भैया। ये दोनों क्वेश्चन आ जाते हैं एग्जाम में। खाली आपसे रेंडियल भी पूछ लेते हैं, खाली आपसे ग्रेस्चलर भी पूछ लेते हैं। तो कैसे याद रखेंगे? इंटरवल में क्या रहती है भैया? इनकम्प्लीट रेस्ट रहता है, इनकम्प्लीट रेस्ट। बिल्कुल क्लियर है भाई। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है फार्टलेग ट्रेनिंग। देखिए फार्टलेग, फार्ट यानी कि फट जाना। क्या भैया आंखें फट गई आपको? किसको देख के? भूत को देख के। भूत को देख के। भूत किसे बोलते हैं? घोस्ट को बोलते हैं। तो गोस्टा होलमर यानी कि फार्टलेग ट्रेनिंग, गोस्टा होलमर यानी कि फार्टलेग ट्रेनिंग। <clears throat> क्या याद रहेगी आपको? फार्टलेग ट्रेनिंग, गोस्टा होलमर।
<coughs> ठीक है, नेक्स्ट है आपका सर्किट ट्रेनिंग। तो सर्किट से शॉर्ट सर्किट लगता है, क्या होता है भैया? जब शॉर्ट सर्किट लगता है तो इंसान मर जाता है। और मरता कैसे है भैया? जब गलत तार भिड़ जाती है, जी से गलत, टी से तार, गलत तार भिड़ जाती है तो इंसान शॉर्ट सर्किट से मर जाता है। तो मर जाता है इसे याद रखेंगे मॉर्गन, और जीटी गलत तार से याद रखेंगे जीटी एंडरसन। तो आर ई मॉर्गन और जीटी एंडरसन ने इजाद किया था आपका सर्किट ट्रेनिंग, याद रहेगा, ठीक है, याद रहेगा। अब सर्किट ट्रेनिंग किसके लिए होता है? ये होता है भैया स्ट्रेंथ एंड्योरेंस के लिए, स्ट्रेंथ एंड्योरेंस, स्ट्रेंथ एंड्योरेंस के लिए। क्लियर भाई, सभी को क्लियर? लाइक कम है इसलिए क्योंकि बहुत लोगों ने लाइक शेयर कमेंट का ऑप्शन ही दिखता नहीं है, तो कम ही होते हैं लाइक। वो इसलिए नहीं दिखता है ना क्योंकि सब्सक्राइब नहीं कर रखा होता है, और इसलिए भी नहीं दिखता है क्योंकि आप लोग ना लॉगिन नहीं कर रहे होते हैं, अपने उसमें नहीं देख रहे होते हैं, यूट्यूब में नहीं देख रहे होते हैं, इसीलिए यूट्यूब में देखा करो। नेक्स्ट आपका है that is isometric. Isometric training की बात करें तो हेटिंजर एंड मूलर ने आइसोमेट्रिक, आइसोमेट्रिक क्या रहता है भैया? आइसो का मतलब क्या है? आइसो का मतलब है सेम, और मैट्रिक का मतलब होता है लेंथ, ठीक है। तो सेम मसल लेंथ रहे जिसमें स्टैटिक भी बोल देते हैं इसको। आइसो का मतलब सेम, टॉनिक मतलब मसल टोन। तो डी लॉर में या डॉक्टर लॉर में याद रख सकते हैं, जिसने उन्हें इजाद किया आपका आइसोटोनिक, और आइसोकाइनेटिक जे जे पेराइन ने इजाद किया। तो ये बात याद रहेगी सभी को। हाँ भाई, तो ये दोनों, इन तीनों की डेट भी याद रखना। जैसे कि आइसोमेट्रिक की अगर हम बात करें तो 1953 में, आइसोटोनिक की याद करें तो 1954 में, और 1968 में आपका हेटिंजर एंड ये क्या कहते हैं जे जे पेराइन ने ये इजाद किया था। क्लियर रहेगी ये बातें? ये बातें क्लियर है? अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, What deals with the research and studies both field and experimental? हाँ भाई, मजा आता है यूं, मजा आता ही नहीं आता क्लास में? मजा आता है? फिजिकल एजुकेशन जिंदाबाद लिख दो यार, फिर हमें भी जोश आएगा। <laughs> तो जिसने भी सी दिया है एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी, जिसने भी सी दिया है, कितनों ने दिया है सी? बहुत बढ़िया, शानदार।
<clears throat> तो different fields of psychology, psychology की अगर हम बात करें तो आपने सभी ने सुना होगा एजुकेशन साइकोलॉजी, स्पोर्ट्स साइकोलॉजी, उसके अलावा रहती है clinical psychology, biological psychology, developmental psychology, industrial psychology, उसके बाद में social psychology, non pharmacological psychology, उसके बाद में आपका professional psychology, health psychology, personality psychology, education and school psychology, clinic psychology में ही आती है। कॉग्निटिव में बात करें तो आपका कोवुलेटरी psychology, comparative psychology, forensic psychology, positive psychology. तो इस तरीके से आपकी साइकोलॉजी अलग-अलग टाइप, टाइप में बटी हुई हैं, जिनको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। कुछ बातें साइकोलॉजी के बारे में याद रखो। साइकोलॉजी में जो शब्द है वो कहाँ से आया, ये सारी चीज़ें जो हमने आपको प्रीवियस क्लासेस में बता रखी है। तो आप डेली इस सेशन को देखो, इसमें लगभग आज कौन सा है, ये सेवेंटी क्लासेस हैं शायद, ठीक है, सत्तरवीं क्लासेस या चौहत्तर पिचहत्तरवीं क्लासेस होगी। तो पूरी पिचहत्तर क्लासेस को देखना, आपके अंदर एक ड्रास्टिक चेंज आएगा यार, ड्रास्टिक चेंज। मोनू सर के स्टूडेंट जिंदाबाद भाई, सारे स्टूडेंट जिंदाबाद। ब्रेन स्टेम को हम क्या बोलते हैं? बॉडी का एक एकमात्र ऐसा ऑर्गन जिसका ऑपरेशन नहीं किया जा सकता है। यस, साइको प्लस लोगस, ठीक है। तो जिसने भी राइट आंसर दिया है ऑप्शन नंबर डी, कंपोजिशन किस चीज का आपका, मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन। उसके अलावा अगर हम बात करें आपके ब्रेन की, तो ब्रेन में आपसे इस बार एमपी सेट में, यानी कि नेट लेवल का क्वेश्चन पेपर था ये, सेट कौन देते हैं, जो एमपीएड हो जाती है जिनकी, या एमपीएड में जो, हाँ, जो कंप्लीट कर लेते हैं या फिर जो परस्यू कर रहे होते हैं वो देते हैं। तो अब यहाँ पर एक चीज़ देखो कि सेरेब्रम है जो, ये पूरा का पूरा सेरेब्रम हिस्सा है, इसके कितने पार्ट हैं ये पूछा था, तो चार पार्ट हैं। मैंने कल सॉल्व करवाया था एमपी सेट का, जिसने नहीं देखा हो एमपी सेट आंसर की एनालिसिस बाय मोनू मधुकर डाल देना, मिल जाएगी, ठीक है। तो देखना, तो इसमें चार आपके, एक टेम्पोरल बोन, यहाँ टेम्पोरल लोब, ठीक है, बोन भी होती है उसी के साइड में, टेम्पोरल लोब हो गया, पीछे वाला आपका, सॉरी सामने वाला फ्रंटल लोब हो गया, पीछे वाला आपका ऑक्सीपिटल लोब हो गया, ऊपर वाला यहाँ पे आपका पैराइटल लोब हो गया। तो ये चार लोब होते हैं, आपसे नाम नहीं पूछे थे, आपसे सीधा पूछा था एक दो तीन चार क्या, तो चार होते हैं भैया, ठीक है, frontal lobe, parietal lobe, occipital lobe और टेम्पोरल लोब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, need for the oxygen to replenish ATP and remove lactic acid is called.
ईस्ट और west, physical education is best, definitely यार, गर्दा उड़ा दिया करो जहाँ कोई अगर फिजिकल एजुकेशन के खिलाफ कुछ बोले तो एक सेकंड नहीं रुकना है फिर। <laughs> फिजिकल एजुकेशन जिंदाबाद है। कई टीचर मुझे बोलते हैं सर आप भेजते हैं अपने बच्चों को हमारे सेशन में आके वो फिजिकल एजुकेशन जिंदाबाद लिखते हैं। मैंने कहा उनके ऊपर कोई बात पाबंदी नहीं है भाई, वो आज़ाद हैं, वो जहाँ मर्जी जाके कुछ भी लिख सकते हैं भाई, मैं किसी को नहीं बोलता हूँ पर्सनली, पर वो कुछ बोल मत देना गलती से भी, वो सब सुनते हैं। <clears throat> जिसने ए दिया है ऑक्सीजन डेप्थ, बिल्कुल करेक्ट है। देखिए ऑक्सीजन डेप्थ होता क्या है पहले उसको देख लेते हैं। ये क्वेश्चन आया था ऑक्सीजन डेप्थ जो कॉन्सेप्ट है वो किसने दिया था, तो एवी हिल ने दिया था। ये क्वेश्चन आया था यूजीसी नेट में, पिछली से पिछली बार यूजीसी नेट में आया था ये क्वेश्चन। उसके बाद में it is an additional oxygen take into body after exercise, यानी कि एक्सरसाइज जो कर लिया आपने, एक्सरसाइज जब आपने कर ली उस, उसके बाद जो एडिशनल ऑक्सीजन जो ली जाती है बॉडी के लिए वो रिकवरी पीरियड के रिस्टोर करवाती है बाकी सिस्टम को, तो वो चीज़ है। जैसे कि मान लो यहाँ आप, अ, एक्सरसाइज कर रहे थे तो जाहिर सी बात है आपको ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत है, लेकिन जब आपने रेस्ट कर लिया तब भी ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं, लेकिन फिर भी ऑक्सीजन आए जा रही आए जा रही आए जा रही है। क्यों? क्योंकि वो पुरानी जो आपको ऑक्सीजन जो पुरानी आपके समय के लिए चाहिए होती है उसके लिए भरपाई कर रही है वो चीज़, ठीक है। जो ऑक्सीजन डेफिसिट हो गई थी चीज़ें, उसके लिए बाद में ऑक्सीजन डेप्थ एक्स्ट्रा वॉल्यूम में ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ रही है। क्यों? क्योंकि रिस्टोर करने हैं आपके जो सिस्टम पीछे हैंग हो गया था उसके लिए, ठीक है, क्लियर। अगला है आपका स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है भैया? तो स्ट्रोक वॉल्यूम दो नाम से दो शब्द से मिलके बन रखा है। पहली चीज तो स्ट्रोक, स्ट्रोक का मतलब है एक बार में, एक बार में लेफ्ट वेंट्रिकल से कितना ब्लड निकला। बात समझ गए? इतना हिंदी में देसी में बता दिया। एक बार में लेफ्ट वेंट्रिकल से यानी कि आपके हृदय से कितना ब्लड निकला, तो लगभग कितना निकलता है, सत्तर एम एल निकलता है। इसे स्ट्रोक वॉल्यूम बोलते हैं। उसके बाद में स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है, amount of blood pumped out from the ventricles per beat, एक बीट में, तो इसे हम क्या बोलेंगे भैया, स्ट्रोक वॉल्यूम बोलते हैं। स्ट्रोक वॉल्यूम के साथ साथ आपको और भी याद रखनी है चीजें, जैसे कि हार्ट रेट। हार्ट रेट क्या होता है, एक मिनट में कितनी बार आपका हृदय जो है लब डब करता है, एक मिनट में।
जो हार्ट बीट होती है वो, ठीक है, हार्ट बीट। और फिर आता है कार्डियक आउटपुट। कार्डियक आउटपुट क्या होता है? हार्ट रेट को मल्टीप्लाई कर देंगे हम स्ट्रोक वॉल्यूम से तो आ जाएगा। तो हार्ट रेट रहता है सत्तर, सत्तर बार लगभग एक मिनट में, और ये भी सत्तर लगभग एम एल रहता है, तो दोनों कितना हो जाएगा भैया? लगभग four nine zero zero M L millilitre, यानी कि पाँच लीटर। क्या समझे भैया? पाँच लीटर ब्लड एक मिनट में हमारे हृदय से पूरी बॉडी में जाता है नॉर्मल पोजीशन में, जब हम भाग दौड़ नहीं रहे हैं तब। क्या बात समझ गए? तो चार पांच क्वेश्चन यहां पर आपको मैंने दिखा दिए जो कि देखने को मिले। Next is V O two max क्या होता है? वी ओ टू मैक्स की अगर हम बात करें तो V O two max directly refers to the maximum amount of oxygen your body can absorb. कितनी ज्यादा आपकी बॉडी जो है एब्जॉर्ब कर सकती है ऑक्सीजन की अमाउंट को, absorb and use during exercise, exercise के दौरान। इसलिए आपने ये देखा होगा मुंह पे बांध के रखते हैं, एर्गोमीटर पे चला के रखते हैं, बहुत लोगों को ट्रेडमिल पे देखा होगा, साइकिलिंग में देखा होगा, ये लगा के रखते हैं, समझ रहे हो? तो ये भी, और डगलस बैग भी इसके साथ ऐड करके रखते हैं। मेरी पुरानी क्लासेस देखेंगे, सब चीज़ आपको धीरे धीरे समझ में आएगी, सब चीज़ें आपको हेल्प करेंगे। तो वी ओ टू मैक्स आपका मैक्सिमम अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन। अब यहाँ पर देखने को मिल रहा है टाइडल वॉल्यूम क्या है। टाइडल वॉल्यूम क्या होता है? टीवी याद रखना है। टीवी क्या होता है भैया? टेलीविजन। अब टेलीविजन तो नॉर्मल सभी के घरों में मिलेगा, हम नॉर्मल मानते हैं टेलीविजन को, मानते हैं कि नहीं मानते? नॉर्मल सभी के घरों में मिलता है, हालांकि मेरे घर में नहीं है, ठीक है, लेकिन सभी के घरों में मिलता है। तो नॉर्मल है टेलीविजन, नॉर्मल है, यानी कि टाइडल वॉल्यूम नॉर्मल जो रेट ले रहे हैं आप, सांस ली और सांस छोड़ी, जो नॉर्मली आप सांस ले रहे हैं और छोड़ रहे हैं वो आपका टाइडल वॉल्यूम है। तो अमाउंट ऑफ इनहेल यानी कि सांस लेना, ठीक है, और छोड़ना इन वन ब्रीथ, वो क्या है भैया आपका टाइडल वॉल्यूम। लगभग कितना रहता है? पाँच सौ एम एल रहता है, पाँच सौ एम एल। तो ये आपका टाइडल वॉल्यूम है। जब आप सांस ज्यादा ले लेंगे तो ये आपका ऊपर चले जाएगा, यानी कि इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कितना ज्यादा आप और जोर लगा के खींच सकते हैं, जोर लगा के, हाई सा यहां तक चल रही थी नॉर्मल सांस, सांस ली सांस छोड़ी, सांस ली सांस छोड़ी, सांस ज्यादा ले ली, कहां पहुंच गई भैया? ऊपर चला गया। यानी कि इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम क्या होता है कि एक्स्ट्रा आप कितनी ले सकते हैं अगर दम लगा के लें। <laughs> क्या समझे? एक्स्ट्रा। उसके बाद में सांस छोड़ी, अब सांस छोड़ दी, सांस ली सांस छोड़ रहे, सांस ली सांस छोड़ रहे, लेकिन अब सांस छोड़ने के बाद भी पूरी और जान लगा के कितनी छोड़ सकते हैं, यानी कि आपका expiratory reserve volume, expiratory reserve volume. लेकिन यहां भी ये लास्ट को टच नहीं करेगा। यहां तो चलो छोड़ने वाली तो आपने पूरी टच करी भैया, लेने वाली तो पूरी टच करी, लेकिन छोड़ने में लास्ट में टच करेंगे तो टपक जाएंगे ना, कुछ सांस ही नहीं बचेगी तो टपक नहीं जाएंगे, तो पूरा टच नहीं कर सकते, कुछ रह जाता है बीच में गैप। और ये बीच में गैप जो वो रहता है कितना रहता है, ये रहता है 1200 एम एल। इसी को हम क्या बोलते हैं, रेसिडियल वॉल्यूम। रेसिडियल मतलब जो रह गई, रेसिडियल मतलब जो रह गई, आर से रेसिडियल, आर से रह गई। कितनी भी सांस छोड़ दो ये वाले को कुछ छेड़ा खानी नहीं कर सकते, इसको छेड़ा तो टपक जाओगे। समझे नहीं समझे? नॉर्मल सांस लेना, ज्यादा सांस ले ली मतलब कि इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, इंस्पायरेटरी आपके पास में एक रिजर्व बचा हुआ है कि आप और कितना ले सकते हैं, गहरा गहरा सांस। उसके बाद में सांस छोड़ दी, सांस छोड़ दी, नॉर्मल इतना छोड़ते हैं, लेकिन अभी भी छोड़ सकते हैं ना, तो अभी भी कितना छोड़ सकते हैं वही आपका क्या है भैया, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम रहता है। क्लियर भाई? एलसीडी है। <laughs> चलो यार, तुम ना सेशन को शेयर नहीं करते, अपने ग्रुपों में डाल दिया करो, एकदम तहलका मचा दो फिजिकल एजुकेशन के नाम पर। What is the length of a shuttlecock feathers in badminton? तुम लोग अपने ना ग्रुपों में भेजा करो, मजा तभी आएगा। तुम्हें कोई कमी छोड़ने है क्या ये बताओ, कहीं से कहीं तक, समझाने से लेके क्वेश्चन से लेके क्वांटिटी से लेके क्वालिटी तक, कहीं भी कोई कमी नहीं छोड़ते यार। तुम भी मत छोड़ा करो, भेज दिया करो, शेयर कर दिया करो। यही हमारे लिए गुरु दक्षिणा है। स्पोर्ट्स डे पे हम यही कहते हैं आपसे कि आप अपने अपने ग्रुपों में शेयर कर दिया करो, जो भी ग्रुप में आप ऐड हो, फेसबुक, इंस्टाग्राम, कहीं भी, सब जगह भेजो, मज़ा आए। आठ बजे डेली हम मिलेंगे भैया, यूजीसी नेट की क्लासेस ऐसे ही एट पी एम ऐसे ही आपको यूट्यूब पे पढ़ाएंगे आठ बजे। तो जिसने भी राइट आंसर 2.5 इंचेस दिया है बिल्कुल करेक्ट है भैया, 2.5 इंचेस, ठीक है। तो बैडमिंटन का आपको लेंथ और विड्थ पता होनी चाहिए। लेंथ तो सभी को पता है तेरह पॉइंट। विड्थ की अगर हम बात करें, विड्थ की बात करें चौड़ाई की, तो फॉर डबल्स कितना हो जाएगा भैया, 6.10 मीटर।
डबल्स कितना हो जाएगा भैया और सिंगल्स कितना हो जाएगा आपका? 5.18 मीटर। तो 6.10 मीटर और 5.18 मीटर सिंगल्स के लिए, ये सिंगल्स के लिए, डबल्स के लिए, ठीक है। सारे कह रहे हैं भाई पंजाब का भी बनाओ। क्या पंजाब में अलग से फिजिकल एजुकेशन आएगी? वहां पे बैडमिंटन अलग से लोहे के शटल से खेला जाता है क्या? यार तुम क्या गजब करते हो, एकदम स्वाद ही ले लिए तुमने तो। अगला question, how many time outs are given to each team in a basketball match? बताओ, how many time outs given to each team in basketball match? UGC NET क्या है सर? यूजीसी नेट क्या है सर? इधर ध्यान दो TGT PGT पे, तुम्हारे बस का ना है। फिर यूजीसी नेट क्या है उसके लिए यूजीसी नेट सर्च करो ना यार, क्या है, हमने बता रखी सारी चीजें। अब आपको यूजीसी नेट ही नहीं पता तो आप क्या करेंगे ये बताओ जान के हम। फिर मैं आपको बोलूँ कि आपकी तैयारी करवा दूंगा मैं, आपको पता ही नहीं है जिसके बारे में। तो पाँच, जिसने भी राइट आंसर दिया फाइव, बिल्कुल करेक्ट है। उसके अलावा हाइट भी याद रखना, सब कुछ याद रखना है बास्केटबॉल के बारे में। किसी को कुछ जानना हो तो वो भी हम ऐड करवाएंगे आपके लिए। नेक्स्ट है भैया Chapman basket, Chapman ball control test किसके लिए होता है भैया? सर जी पंजाबी दी क्लास। <laughs> मिस्टर किंग सत्या कौन है भाई? स्टार स्टार ही लगा दिए भाई ने तो, ये सात आठ सितारे लगा दिए। तो क्या दिया भैया? हॉकी। याद रखना ये क्वेश्चन आता है कि चैपमैन जो वर्ड है वो किससे संबंधित है, तो हॉकी से संबंधित है अभी, ठीक है। और ये डेवलप कब हुआ था भैया? 1982 में। 1982 में ही आपका दूसरी बार, दूसरी बार एशियन गेम्स भारत में हो रहे थे। कहाँ? नई दिल्ली में। इसमें आपका मास्कट देखने को मिल रहा था अप्पू। इंडोर हॉकी स्किल है ये, इंडोर हॉकी स्किल, इंडोर तो समझते होंगे ना क्या होता है। साई हॉकी स्किल टेस्ट 1992 में, हरबंस हॉकी स्किल टेस्ट की बात करें तो 1959 में, और स्मिथलैंड्स फ्रेंच हॉकी टेस्ट 1940। तो ये तीनों चीज़ें लिख लो, अपने एग्जाम में आ सकती हैं, लिख लो भाई।
लिख लिया नहीं लिख लिया? चलो डन। अगला क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन है। What is defined as the physical, mental and emotional demand which tends to disturb the homeostasis of the body? आपको एक एलिफेंट, बिल्कुल। कई लोग पढ़ने में ध्यान दे देते हैं, उन्हें बकवासबाजी में ज़्यादा मज़ा आता है। स्ट्रेस जिसने भी दिया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है भैया। अब मैं आप सभी के लिए एक चीज़ बता रहा हूँ कि हम चार जगह मिल सकते हैं अगर आपको पढ़ना है तो, ठीक है, चार जगह। एक तो हम मिलते हैं आपसे दो बजे से तीन बजे, जो कि यूजीसी नेट की क्लास में मिलते हैं, यूजीसी नेट की क्लास में, ठीक है, ये आज से ही स्टार्ट हुआ है बैच। एक हम पाँच से छः जो अभी करंट में मिल रहे हैं, तो यहाँ पर TGT PGT के लिए, ठीक है, और छः से सात कंटिन्यू, ये पेड क्लास है, TGT PGT की पेड क्लास है भैया, ठीक है। उसके बाद में एक और बैच हमारा that is eight to nine, वो यूट्यूब पे है, यूजीसी नेट के लिए यूट्यूब पे। तो ये चार जगह मिल सकते हैं, जो दो जगह आप पेड मिल सकते हैं, यहाँ पे पेड है और यहाँ पे पेड है, दो जगह आप फ्री मिल सकते हैं, पाँच से छः और आठ से नौ। तो आप अपने हिसाब से देख लेना। बाकी आपके सभी दोस्तों ने पेड क्लासेस ले रखी हैं, अभी डबल वैलिडिटी आ रखी है, एक तारीख तक रहेगी ये। तो जिसको एक तारीख तक लेना हो, एक तारीख को परचेज करना हो, तो वो एक तारीख को भी कर सकता है, उसमें भी बेनिफिट मिलेगा। अड्डा 24/7 पे जाना भाई, अड्डा पे जाके डायरेक्टली ऑल कोर्सेज पे क्लिक करा और यहाँ पर टीचिंग, टीचिंग पे जाके टीचिंग का महापैक ले लेना। अगर TGT PGT के कोई कोर्सेज लेने हैं, इसमें यूजीसी का नहीं आएगा, ध्यान रखना। तो यहाँ पर बाय नाउ पे क्लिक करना, एक कोड लगा देना। अभी ये मून 75 है ना, उसमें इतना डिस्काउंट नहीं मिलेगा जितना इसमें मिल जाएगा। तो एक ने लगा दिया, फिर कह रहा सर आपने जितना बोला था उतना नहीं मिला। अरे वाई पाँच सौ नब्बे लगाते ना आप, Y five nine zero code लगाते, फिर अप्लाई करते, फिर ये इतने का मिलेगा डबल वैलिडिटी, यानी कि दो साल के लिए। तो दो जने मिलके ले सकते हैं क्या? देखो एक आईडी से लाइव एक ही जगह दिखेगा और उस आईडी से अगर दूसरी जगह देखोगे तो रिकॉर्डेड देख सकते हो, ठीक है। तो दो जगह हाँ देख सकते हो, पर रिकॉर्डेड देख सकते हो, एक ही बार लाइव, एक लाइव एक ही जगह दिखेगा पर, ठीक है, ये बात क्लियर है। और उसी के साथ साथ में अगर हम बात करें तो अगर आपको यूजीसी नेट का बैच लेना है तो यूजीसी के लिए आप आठ बजे शाम को मिल सकते हैं हमसे। तो उसके लिए देखो यहाँ यूजीसी पे जाके और यूजीसी का फिजिकल एजुकेशन का ये भी डबल वैलिडिटी है, मेगा पैक है, इसको बाय कर सकते हो। यहाँ पे भी कोड सेम लगा सकते हो वाई पाँच सौ नब्बे, इसको अप्लाई कर सकते हो, कंटिन्यू कर सकते हो। बाकी टेस्ट सीरीज वगैरह सब कुछ ऐसे ही सेम वाई फाइव नाइन जीरो लगा के आप परचेज कर सकते हो, ठीक है। बाकी हम मिलेंगे कल, और जो पेड क्लास में है वो छः बजे मिल जाएंगे। आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे पंजाब की, चाहे बिहार की, चाहे उड़ीसा की, किसी भी तरीके से आपको हर एग्ज़ाम में हंड्रेड एंड टेन परसेंट हेल्प होगी। इस चीज़ की गारंटी हम एश्योरिटी लेते हैं भाई, कोई भी क्वेश्चन छूटता नहीं है कहीं से भी। एमपी सेट के जो एग्ज़ाम हुए ना, टीजीटी लेवल का जो हमने पढ़ा रखा उसमें से इतने क्वेश्चन आए, और जिसको नहीं यकीन हो रहा तो एमपी सेट का मैंने एनालिसिस करा था कल, उठा के देख लेना एग्ज़ाम सौ क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन हमारी वीडियो में से आए, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, फिजिकल एजुकेशन जिंदाबाद। ध्यान रखो सभी अपना, और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। कल शायद आपकी छुट्टी हो तो परसों मिले, <laughs> देख लेते हैं फिर।